बात करेंगे कुछ लेटेस्ट cryptocurrency news और अपडेट्स के बारे में। हर एक न्यूज बेहद जरूरी है मार्केट के अंदर। पहले जान लेते हैं crypto मार्केट का हाल। crypto मार्केट आज हमको बुलिश देखने को मिल रहा है और हो सकता है जब आप ये वीडियो वॉच करें तो crypto मार्केट एक डुबकी लगा ले, मतलब डंप जो है आपको फिर से देखने को मिल सकता है। यहां से हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते बिटकॉइन 40,000 का रेजिस्टेंस ब्रेक करके ऊपर चला जाएगा। नो, अभी जो सॉल्यूशन नहीं निकला है, रशिया यूक्रेन की जो सिचुएशन चल रही है, जब तक वो क्लैरिटी नहीं मिलती, वहां से कुछ क्लियर नहीं होता सब कुछ, तब तक उम्मीद ना करें कि crypto मार्केट ऊपर जाएगा या काफी ज्यादा हमको जो है अच्छे लेवल दिखा देगा। तो ये चीज इंपैक्ट करती रहेगी जब तक सॉल्यूशन नहीं होगा। crypto मार्केट आज बुलिश चल रहा है थर्टी एट थाउजेंड डॉलर पे, बिटकॉइन इस टाइम पे ट्रेड कर रहा है थर्टी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे ट्रेड कर रहा है, इथीरियम भी ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन हंड्रेड पे ट्रेड कर रहा है, Binance कॉइन तीन सौ सत्तर पे ट्रेड कर रहा है। crypto मार्केट आज अच्छा ग्रीनरी में बना हुआ है, थर्टी सिक्स के लेवल से थर्टी एट का लेवल बिटकॉइन ने दिखाया है जरूर, लेकिन एक डंप के लिए भी आप तैयार रहें, कभी भी डंप आ सकता है, ठीक है। तो बात कर लेते हैं कुछ लेटेस्ट cryptocurrency अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे रशिया और यूक्रेन की। रशिया यूक्रेन, आपको पता है रशिया ने जो स्टेप उठाया है, जो दो दो एरिया है, जो ईस्टर्न यूक्रेन है उसको अलग करके एक इंडिपेंडेंट कंट्री बनाने का जो डिसीजन लिया है, उसके बाद बहुत सारे जो कंट्रीज हैं, यूएस ने भी सैंक्शंस लगाए हैं, इसके अलावा ब्रिटेन ने भी कुछ सैंक्शंस लगाए हैं रूस के ऊपर। जो सैंक्शंस का सिलसिला है वो चल रहा है और अब इस सैंक्शंस के बाद रूस का क्या कदम रहता है, रशिया का क्या कदम रहता है, और वो बेहद ज़रूरी है। रशिया के अगले स्टेप क्या होते हैं तो वो देखने बेहद ज़रूरी है। अभी ये चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं या सॉल्व नहीं हुई हैं, तो ये चीज़ आप ना समझें, ठीक है। वेट करें सब चीज़ों का, बाकी अपडेट हम अपने टेलीग्राम पे भी करते रहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन जरूर कर लें। सेकंड अपडेट की बात करें तो वो है प्यूमा की तरफ से। प्यूमा एक स्पोर्ट ब्रांड है, आपने नाम सुना होगा, नाइकी का सुना, एडिडास का सुना, दोनों ने मेटावर्स में एंट्री ली, एनएफटी कलेक्शंस भी निकल के आए। अब यहाँ पे प्यूमा ने एक अपना डोमेन रजिस्टर किया है, ईएनएस है ना, और एक अपना Twitter हैंडल है उसको भी चेंज किया है, प्यूमा डॉट ई टी एच, मतलब इथीरियम, तो ये चेंज किया है। और अब जल्दी आपको प्यूमा भी मेटावर्स एनएफटी की दुनिया में आता हुआ दिख सकता है। ये चीजें प्यूमा की तरफ से भी आपको देखने को मिल सकती हैं। थर्ड अपडेट की बात करें, ब्राजील की तरफ से अपडेट है। रूस के रशिया के अंदर रेगुलेशंस, बहुत सारी कंट्रीज के अंदर हम रेगुलेशंस देख रहे हैं। ब्राजील के अंदर एक बिल को जो है अप्रूव किया गया है, उस बिल के अंदर cryptocurrency बिटकॉइन को लीगल टेंडर बनाने की जो है बात कही गई है। तो legal tender bitcoin crypto currency अब ब्राजील में भी हो सकती है। जो रेगुलेशन वाला नंबर है, अब अगली कंट्री जो है वो ब्राजील हो सकती है, और ब्राजील से कभी भी अपडेट बड़ा आ सकता है, ठीक है।
लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वो है एल सेल्वाडोर को लेके। एल सेल्वाडोर ने बिटकॉइन को पहले लीगल टेंडर कर दिया है और एल सेल्वाडोर अपनी इकोनॉमी को किस तरह से बूस्ट कर रहा है बिटकॉइन के जरिए, क्योंकि अगर आप देखेंगे एल सेल्वाडोर का जो टूरिज्म है वो कहीं ना कहीं उसमें ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है। 60% टूरिस्ट जो है यूएस से यूएस के तरफ से जो है और कहीं ना कहीं 1.1 मिलियन से लेके 1.4 मिलियन की जो ग्रोथ है टूरिज्म सेक्टर के अंदर एल सेल्वाडोर के हमको देखने को मिली है। और ये देखने को क्यों मिली है? बिटकॉइन के जरिए। और बिटकॉइन crypto करेंसी के जरिए एल सेल्वाडोर क्या कर रहा है, अपनी इकोनॉमी को बूस्ट करने की कोशिश कर रहा है। यही एक रीजन है कि टूरिज्म के अंदर भी एल सेल्वाडोर में जो है एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। यही कुछ अपडेट्स थी crypto करेंसीज को लेके। I hope इस वीडियो में आप सारी चीजें समझ गए होंगे। आगे जो अपडेट रहेगी crypto करेंसी को लेके आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।